हेलो एवरिवन आज हम बनाने वाले हैं बेसन की एक तब नई और यूनिक रेसिपी जिसे आप एक बार नहीं बार बार बना के खाना पसंद करेंगे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजेगा इस सबजी को बनाने के लिए सबसे और हिंग जरूर लारिएगा बेसन में हिंग डालने से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है आधी चमच कस्तूरी मैथी को अच्छे से उसमें क्रश करके डाल दीजेगा थोड़ी से उसके अंदर अजमाई नेट कीजेगा और एक चमच उसके अंदर सासो का तेल डालिएगा फिर यहाँ पे हम एक पिंच इसके अंदर सोडा डालेंगे सोडा जादा मत डाल दीजेगा सिर्फ एक पिंच डालना है अब यहाँ पे मैंने तीन चमच धही इसमाल किया है क्योंकि धही मेरा थोड़ा पतला है अगर आपका धही थिक है तो आप 1.5 चमच डालिए जो बेस तो आप पहले नमक जरूर डालीजिए गा ठीक है तो मुझे बाद में याद आया तो मैंने उसमें नमक मिक्स कर दिया तो टेस्ट के अनुसार आपस में नमक डालिए और अच्छे से उस डो को हम लगा लेंगे आप देख सकते हैं जब मैं नमक मिला रही हूं तो यह कितना ट तो perfectly हमारा डोल लग चुका है अब इसमें हलका सा हम सरसों का तेल लेंगे और इसको अच्छे से उपर से चिकना कर लेंगे जैसे जैसे हम चिकना करेंगे यह देखना एकदम बेसन चिपकना बंद हो जाएगा जैसे हम सरसों का तेल उपर से लगाएंगे तो यह बेसन का तो चुटे चुटे से टोड लेंगे, यानि हमें चोटे-चोटे से इसके लुइज तोड लेनी है, इस तरीके से, और फिर इसको एक रांड की शेव दे देनी है चिकना, और इसको लंबे-लंबे, साप होते हैं, लंबे-लंबे स्नाक, स्टेक आप कुछ भी बोल सकते हो एक प्लेट फॉर्म पर ले लीजिए चॉपिंग बोर्ड पर लेजिए आप उन्हें लंबा लंबा इसे बना लीजिए सेप की जैसे आपकी घर में छोटे बच्चे होना तो ये काम उनको दे दीजिए डेफनेटली वो बहुत ही अच्छे से करते हैं अभी वेकेशन टाइम चल ला है तो बच्चों को बहुत मज़ा आता है इस तरीके का काम करने में तो मैंने भी सिर्फ आपको दिखाया था बागी का सारा काम मेरी खुद बेटी ने किया उसे भी बहुत मज़ा आता है इस तरह की चीज़े करने में तो यह देखिए सब मेरी बेटी ने देखी है सब बना के वही देखे गई है तो इस तरह हमने देखी काफी सारे अच्छे लंबे-लंबे इसके सेप बना लिए हैं मैं इनको एक जगे घटा कर रही हूँ यह आपस में चिपक नहीं रहे हैं क्योंकि हमने डोब बहुत ही अच्छा लगाया था अब इनको गुमा-गुमा के छोटे-छोटे से सेप में तोड लीजे आप चाहों तो स्टार्टिक में ही जब बना रहे थे न बबर्तन भी्यंटे नी हों गये और उसमेга F理ay suffix लेवर फिर जड़े रृदे का सेव अच्छ में तो निस में न edegत दाले चाह dûब आपको तक रहे है हम आगे की करते हैं प्रिपेशन इसके लिए मैंने आज दो टिमाटर एक हरी सिम्बला मिर्च आधी कटोरी मटर ली है चार पाच हरी मिर्च ली है एक इंच अद्रक का टुकड़ा लिया है और मटर यह कच्छी है वॉयल की हुई मटर नहीं है ठीक है एक मिक्सी का जाल ले ल ठीक है यह प्यूरी बन चुकी है चलिए तो अब हम चलते हैं इसकी आगे की प्रवब यहां पर हमने रख दी है कड़ाई उसमें डाला हमने आधी कटोरी कुकिंग ओईल तो यहां हम कुकिंग ओईल का इस्तमाल कर रहे हैं अब उसके अंदर आधी चमच जीरा और आधी च ब। इसमें प्यो सिलो होनी चाहिए जो प्योरी हमने मटर मटर के उटे माटर सिमला मिजड़ की वह इसकी अंदर डाल जेंगे और इसके अंदर डालने के बाद अब हम इसमें आधी कटोरी डालना है दही, ठीक है, यह दही मेरा थोड़ा पतला है, इसलिए तो यहां पर मैंने आधी कटोरी लिया है, आप आधी कटोरी एक कटोरी में साब से ले सकते हैं, लेकिन दही ज्यादा खटा बिल्कुल भी नहीं नौर्मल धही होना चाहिए, ठीक है, तो यहां पर हमने धही डाल दिया है, धही डालने के बाद अच्छे से इसको मिक्स कर लीजे, यह फटा-फटा सा यह दीक रहने दीजे, इसी से इसका टेक्शर बहुत अच्छा आएगा, अब इसको जब तक पकाईए, जब तक यह ऑ पानी के सहीद हम इसको यूज करेंगे, तो बस अब इस स्टेज पर गैस को बंद कर दीजे, सेव हमारे अच्छे से कोख हो चोके हैं, तो यह अब हमारे हम चलते हैं, हमारी ग्रेवी की तरव यह देखी, इतनी देर में हमारी ग्रेवी ने भी ओयल छोड़ दिया है, पूर अब जो सेव सहीद पानी था, वो इसके अंदर पूरा डाल दीजे, ठीक है, यहापे हमने पूरा डाल दीजे, अगर लग रहा है कि आपके सेव बाले पानी में पानी कम बचा है, तो आप इसमें थोड़ा पानी और डाल सकते हैं, क्योंकि अभी इसको भी हम 5-6 मिनिट खत हमने इसको 5 मिन खटकाया और ओयल उपर आ गया, यह सबजी हमारी बन के लगबग रेडी हो चुकी है, यह देखे बेसन की नई तरह की जो सबजी हमने बनाई है, बहुत ही अच्छी रगती है खाने में, इसे हमने बिना लहसन, बिना प्याच के बनाया है, तो जो जैन है, वो भी इस सबजी को बना के आराम से खा सकते हैं, और इसकी ग्रेवी देखके कोई नहीं कह सकता है, कि हमने इसे बिदावर लेसन, बिदावर प्यास के बनाया है, बनादी ओनियन गालिक बनाया, और खुब सारा हरा धनिया डाल दीजे, बही हरे धनिये के बिना तो कोई भ हरा धनिया, मतलब हरे धनिया के वेना मुझा सरकता है, सारी सबजیاں ही अदूरी होती है, तो गाड़ी पतली आप अपनी अनुसार रख लिजे, कि आपको किती थिक रखनी है, किती पतली रखनी है, बैसे ये सबजी थोड़ी ठंडी होने के बाद थोड़ी गाड़ी होने लगती है ठीक ही क्योंकि बेशन की सबजी है तो तूड़ी गारी होने लग जाती है मैंने अभी मीडियम ही रखी है ना गारी पर किये ना पतली रखी है और बिलीब में दोस्तों ये रोटी के संग लच्छा पराठे के संग खाने में बहुत जादा टीस्टी लगती है राज तो एक बार बनाके इस सबजी को ट्राय जरू करिजीगा और वीडियो पसंद आई हो रेसिपी पसंद आई हो थोड़ा सा भी कुछ भी पसंद आये हो तो वीडियो को लाइक, शेर, और सब्सक्राइब जरूर कीजीगा फिर मिरेंगे आपसे ऐसी ही किसी वीडियो के संग ओके बाई बै